हलो एब्रीवान विल्कम बैट को अगेंज सुपर इडिटिंग चैनल वाई आज किस वीडियो में स्नैप सीट की हेल्प से कुछ इस टाइब की प्रोफेशनल फोटो इडिटिंग करने बाले हैं जो कि यार देखने में काफी ओसम लग रहा है तो देखिए यार यह वीडियो आप लोग लिए काफी यूजफूल होने वाली है तो प्लीज वीडियो को एंट तक देखिएगा और हाग आज वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे चैनल बिना है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब किचिए एंड वेल आइकन को प्रेस किचिए ताकि जब भी मैं कोई नीव वीडियो बनाओ तो उसका नौटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुचे तो मेरा नाम है संजीब और आप देख रहा है सुपर इडिटिंग चैनल सो डाउट वेस्टिंग टाइम लेट गेट स्टार्ट सो गाईज हम अपने रियल फोटो को सेयर करेंगे स्ञेप सीड एप में देन उसके बाद इस टूल्स वाले अप्संपर क्लिक करेंगे अन्ड यहां से काईज डवल एक्सपोजर पर क्लिक करेंगे प्लास के option पे क्लिक करेंगे और यहां से एक background ले लेंगे और इसको न कुछ इस तरीका से adjust कर लेंगे देन इसकी opacity को नगाज 100 कर देंगे देन right के option पे क्लिक कर देंगे देन यहां से नगाज इस 3 वाले option पे क्लिक करेंगे देन उसके बाद view edits पे क्लिक करेंगे एंड अपने बेक्राउंड बेन इस तरीका से बरेही वारीकी से अप्लाई कर लीजिए एंड हागा जिया बेक्राउंड आपको टैलिक्राम पर प्रोवाइड कर देंगे एंड टैलीग्राम का लिंक डिस्किप्शन में जा करके डाउनलोड कर लीजिए अगर आप लोग हमसे बात करना चाहते हैं या आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमको इस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं इस्टाग्राम आईडिया संजीप सवरिया वन फॉर्थ रीज़ इस्टाज्राम प्रॉट कर ऋंशीप मुड़ कर दो양 हो इस बात like तो इस्टाज्राम प्रॉट कर दो खिर सकते हैं तो दोस्तों हम अपने फोटो पी अच्छे तरीका से बैक्राउंड अप्लाइ कर लिए देन उसके बाद राइट के अप्शन पे क्लिक कर देंगे तो देखिया यार कितना आउसम लग रहा है पता ही नहीं चल रहा है कि बैक्राउंड रिमूब किया गया है देन उसके बाद न्नकाज यहां अपने फोटो को wait करेंगे वाइट करने के लिए इस टूलिष वाल अप्शन पे क्लिक करेंगे दरेंष के बाद आप लोग ब्रस के अप्शन पे क्लिक कि जीएगा एंड यहां से नकाज exposure के option पे क्लिक कि जीए इसको 3 कर लीजिएगा एंड फोटो को जूं करके कुछ इस तरीका से अप्लाई कर दीजिए देन फिर राइट को अप्शन पर क्लिक कर लेंगे फिर से टूल्स वाल अप्शन पर क्लिक करेंगे और यहां से अब सेलेक्टिव टूल पर क्लिक करेंगे देन कुछ इस टाइब से जहां पर आपके फेस में ब्लैकेन होगा वहाँ रख लीजिए गा अपने फिंगर चे कुछ इस टाइब से अडजेस्ट कर लीजिए गा दोनों फिंगर एंड इसकी brightness and saturation को increase decrease करते रहेगा plus को option पर click किजिएगा and फिट से अपने body pick के part को select किजिएगा तो देखिए दोस्तों हम अपने photo को अच्छे तरीका से white कर लिए and white करने के बाद ना guys हम अपने lip पे color करेंगे उसके लिए tools के option पे click करेंगे and यहां से ब्रस के option पे click करेंगे उसके बाद यहां से सिचुडियेशन के उप्sın पे क्लिक करेंगे अपने फोटो को जूम कर लेंगे तो देखी हम अपने लिब को कलर कर लिए अपने फोटो को एस्मूद करेंगे एस्मूद करने के लिए शेयर करेंगे यहां से sketchbook app में open करेंगे then उसके बाद न दोस्तो हम इस tools वाले option पर click करेंगे and यहां से इस tool को select करेंगे and इसको follow को for रखेंगे and strength को 100 रखेंगे then अपने photo को zoom इस तरीका से कर लेंगे and इसको size को नगाज अपने हिसाब से maintain करते रहिए अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए and comment कीजिए क्योंकि आपका एक लाइक और comment मुझे बहुत motivate करता है वीडियो बनाने के लिए आप लोग जितना जूम करके स्मूध करेंगे न उतना ही वेतर रिजल्ट मिलेगा आप लोग को आपको बाइक के सम्द्ट मिलेगे वी वे वाइक के स्मूध के स्मूध को तो देखिए दोस्तों हम अपने फोटो को अच्छे तरीका से फेसे स्मूथ कर ली देन उसके बाद यहां से थिरी डॉट पर क्लिक करेंगे अपने फोटो को अच्छे तरीका से इडिट कर ली अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लागा हो तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजी और बिल आइकन को प्रेस कीजी तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाई ट्रीक के लभी